हर कोई नहीं चाहता कि गजा तक मदद पहुंचे। कई इसराइली इसे रोकने के लिए हर संभव कोशिश कर रहे हैं। हाल के हफ्तों में ऐसे हमले ज्यादा देखने को मिल रहे हैं।
את המשאיות.
राहत सामग्री लेकर जा रहे ट्रकों को रोककर तोड़फोड़ करने की तस्वीरें सोशल मीडिया पर छाई हुई हैं। ऐसा करते आपको यहां हर उम्र के लोग मिल जाएंगे। इस दक्षिणपंथी एक्टिविस्ट का कहना है कि ये सहायता रोकना बहुत जरूरी है। ये एकमात्र तरीका है जिससे हम जीत सकते हैं, एकमात्र तरीका जिससे हम अपने बंधकों को आजाद करवा सकते हैं। रात होते ही प्रदर्शनकारी अपना काम खत्म कर एक सफल ऑपरेशन का जश्न मना रहे हैं। इनमें से ज्यादातर इसराइली सेटलर्स हैं। पुलिस किसी तरह का हस्तक्षेप नहीं कर पा रही या शायद करना नहीं चाहती, इसलिए अंत शायद ऐसा ही होना था। लेकिन कई इसराइली ऐसे भी हैं जो इसके खिलाफ आगे आ रहे हैं, ऐसे हमलों को रोकने की कोशिश कर रहे हैं। और जब वो प्रदर्शनकारियों को रोक नहीं पाते तो कम से कम जो बच पाएं उसे बचाने की कोशिश करते हैं। ये टारकूमिया चेक पॉइंट है जहां ये लोग अब पहरा दे रहे हैं। ये वो जगह है जहां कब्जे वाला वेस्ट बैंक और इसराइल एक दूसरे के पड़ोसी हैं। ये वही जगह है जहां एक हफ्ते पहले राहत सामग्री ले जा रहे एक काफिले पर दक्षिणपंथी इसराइलियों की ओर से हमला किया गया। जॉर्डन से आने वाली और गजा को जाने वाली हर मदद को यहां से होकर गुजरना पड़ता है। ट्रक ड्राइवर शुक्रिया अदा करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। इन एक्टिविस्ट की मौजूदगी से उन्हें उम्मीद है कि उन्हें कुछ हद तक तो सुरक्षा मिलेगी, जो उन्हें लगता है कि प्रशासन नहीं दे रहा। सूफ बताते हैं कि वो पुलिस पर एक्शन लेने का दबाव बना रहे हैं।
हम जब किसी ऐसी जगह जाते हैं और देखते हैं कि कट्टरपंथी यहाँ पर मौजूद हैं, हम पुलिस को कॉल कर उस जगह पर आने के लिए कहते हैं। बहुत बार ऐसा हुआ कि जिन इलाकों में हमले हुए हैं वहाँ पुलिस मौजूद थी, लेकिन उन्होंने कुछ किया नहीं और ये बहुत दुखद है क्योंकि पुलिस का काम कानून बनाए रखना है।
ये ग्रुप पूरे इसराइल के यहूदियों और अरब लोगों को एक साथ लाता है।
I feel very empowered. All, uh, all these uh, seven
मैं बहुत सशक्त महसूस करता हूँ। पिछले सात आठ महीनों से छिड़ी जंग और ग़ज़ा में लोगों की हत्याओं के बाद अब आखिरकार मैं उन लोगों की मदद कर पा रहा हूँ जो भूख से मर रहे हैं।
to help uh, these people that are starving.
लेकिन ऐसे हमले अब और ज्यादा बढ़ गए हैं। यरूशलेम में कई लोग फलस्तीनियों के ट्रकों से डॉक्यूमेंट्स मांगते देखे गए हैं और लगता नहीं है कि उन्हें किसी का डर है। इधर वेस्ट बैंक में एक फलस्तीनी ड्राइवर को उसकी गाड़ी से खींचकर निकाला गया और फिर पीटा गया। वो राहत सामग्री पहुंचाने वालों में नहीं था, लेकिन फिर भी उसे निशाना बनाया गया।